ब्रेकी बाद स्वागत है आपका अब दिख रहे हैं अर्बन अपडेट आग्रा में बेसिक सिक्षा विभाग के परिशदिय स्कूलों में बच्चे ठिटूरते हुए जा रहा है प्रदीश सरकार की तमाम वादे यहां धूटे साब होती दिख रहे हैं प्रदीश सरकार ने इस सभी स्कूलों में अक्टूबर तक प्राइमरी और जूनियर हाइज स्कूल के बच्चों को स्वैटर देने का वादा किया था लेकिन अब तक बच्चों को स्वैटर नहीं मिल पा रहे हैं सुबह बच्चे ठंड में ही डिटूरते हुए स्कूल जाते हैं शासन की गोश्रा के बाद से स्कूलों में पढ़ रहे बच्चे और उनके अभी भावक स्वेटर मिलने की आस में थे लेकिन उनकी उमीद सिर्फ उमीद ही बनकर रहे गई वही सिक्षा अधिकारियों को कहना ह है कि अभी तक स्वेटरों की खरीद प्रक्रिया पूरी नहीं हुई है स्वेटर की आपूरती इसमें कम से कम एक महीना लग जाएगा और वही सिक्षकों का कहना है कि सरकारी प्राइमरी और जूनियर हाई स्कूल के बच्चों को ठंड में ज्यादा परशानी होती है बताते ज्यादतर अभी भावकों की आर्थिक सिती कमजोर है जिससे वो अपने बच्चों के लिए गर्म कपड़े उपलब्द नहीं करा सकते और ये एक साल की बात नहीं है बलकि हर साल सरदिया आते ही सरकार की तवाम वादे करने का जो सिलसला है वो शुरू हो जाता है और उसकी हकीकत कुछी महिनों में सामने भी आ जाती है सुबह पढ़ने के लिए आते हो तो सरदी लगती है अब है सरदी का माहल सुरू हो चुका है गुलावी ठंड आ चुकी है आगरा के परशती विद्यालाओं में बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं सासन ने एक आधिश दिया था कि स्वेटर अक्टूबर में मिल जाएंगे लेकिन अभी तक किसी बच्चे को स्वेटर पुर्दान नहीं किये गए हैं आईए कुछ बच्चों को बात करते हैं आगém देए पद्मस्स तुमर्वेटर नहीं मिले सुड़्ने के लिए आते हो थंड लगती हैं आप्ट सब्सक्राइए नवीन नवीन तुम्हें स्वेटर नहीं मिला है अच्छा तुम पढ़ने के लिए आतों सुबह तो ठंड लगती है अच्छा